दोस्तों बेबाग खबरों के लिए अभी सब्सक्राइब कीची हेड़्वाइन सिंडिया और इस बैल आइकन को दबा कर खबरे पाएं सबसे पहले इसमेंじゃあ이 कोत को दख़र निक दे सकती नमस्कार मैं हूँ नवीन चौहान तीन शब्द हैं तलाग तलाग और तलाग और इन तीन शब्दों नेहीं कई महिलाओं की जिंदगे को तबा कर दिया SMS सवाल ये है कि अब ये मामला सुप्रीम कोट में है और देश का मुसल्मान अब क्या सूचता है तो सीधा बात देश के मुसल्मान से करते हैं तलाग का जो लोग गलत इस्तमाल कर रहे हैं उसके लिए गलत से कानून बनाओ उसके इसमें अब मदमा अक्स तरह मत करो उसके लिए गलत से कानून बनाओ कि ऐसे लोगों को इस तरह की सजा दी जाएगी जो गलत तरीके से महिलाओं को शोड़ रहे हैं उनको सजा मिलनी चाहिए और उसमा जो है सुप्रिंग कोट भी सजा दे सके और उल्माई दिन में सजा दे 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 जाए हैं जो हमारे सोचते खलते मजभी मामला है आप इसको कुरान में से ठान नहीं सकते क्योंकर वह अगर इसमें आप गुसेंगे तो नुक्सार उटाएंगे अक्सर आप मिता नहीं सकते हैं यह जब तक ख्यामत रहेगी जब तक रहेगा इसमें नि तोड़ जोड़ कर सकते आप इटो खानूने जब तक दुनिया बनिया जब रहेगी कुरान हमारा अमल रहागा जो इस्तरी कहना window और अनलाशियत को और शर्यात को भी मतलब इस्तरी कहना ना नसे यह मैं इसके समरतन म तो खुलत है ना कि तीन तिलाग के बारे में आप इतना रुका उठारगा आप तीन तिलाग ना जाय जाद है ना जो कुरान का फैसला है उटो भू रहेंगा अर जीज ज़ क्यामा तो कानुन तो तुम अपना बनाई एए इस हिंदुस्तान हैगा कानुन अपना बनाई है पर तनहीं देते हैं तलाक स्था टोड़ देता है, हाभ ओंख हं। अब खाल वों खाले ओड़तों को, यह वार तेह नहीं है। एक्चोली जो मसला है, यह पॉलिटिफिशिशन किया जा रहा है, जो पॉलिटिक इसको। जोड़ जा रहा है, ऐसा नहीं है। बलकि तलाग का जो मसला है वो हमारे Muslim personal law के साफ से है इसमें ऐसा नहीं है कि इसमें कोई country या कोई प्राइम निस्टर या कुछ कर सकता है यह हमारा अपना religion का मामला है यह religion के साफ से सोलोन चाहिए इसमें कोर्ट वगरा को कुछ नहीं करने चाहिए महिलाओं के भी कमी होती है वो अच्छी तरह पेशने आती है अपने शोगर के साथ इसलिए उनको तलाग दिया एता है देखो जो महिलाए इस बात किस मुद्दे को उठा रही है कि ऐसा होना चाहिए यह कोई नया मुद्दा तो है नहीं है नहीं चोदा सो साल से जो कुरान के अंदर जो फैसला लिया है जिस पर वो इमान लाई है जिसको मान के वो यह कहती है कि हां में मुसल्मान हूं अगर उस कानून को वो मानती है तो वो इमान वाली है और वो इस कानून को नहीं मानती है तो इसलाम में उनका कोई हिस्सा नहीं है कानुन का फायदा उठा रें, उनको तो सज़ा मिलने ही चाहिए लेकिन तीन तलाग का जो मामला है य। इनका मुलानाओ का मामला है ये इसको खुद देखेंगें तो हमारे मदब में है वो मदब में जो एक कोवर्मिंट अपनी तरफ से बना रही है वो कोवर्मिंट का कानू थो पुबिक देखे जो amis को माने रहे हैं उनके बादो किभाने थे व means हमारे उल्मे-ढदीन जो कह रहे है अगर हमारे Shark के का अगर रहा हूझ हो तो सुना अपने देश का मुसलमान बेबाग तरीके से बोला सब के अपनी मिली जूली प्रतिक्रिया है आप इस मसले में क्या सोचते हैं अपनी राय जरूर दीचिये साथ इस वीडियो को लाइक, शेर और सबस्क्राइब करना पिलकुल मत भूलिए जल मिलते हैं किसी और मुद्दे के साथ नमस्कार